सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और प्रेस कीजिए बेल आकन को ताकि लेटेस नोटिफिकेशन मेले सबसे पहले देखने के लिए अल्लो दोस्तों कैसे आप लोग दोस्तों आज यह हमारे पास है सेमसैंज का J7 next जो दोस्तों इस पे लगा हुआ पैटन लॉक कि तो दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूं इसका पहले फोन को में ढकन निकाल के दिखा देता हूं एक तो दोस्तों चलिए मैं इसका बैक कवर इसका खोल के दिखा देता हूँ पहले तो दोस्तों देख सकते हो इस पे हमारा जो है मॉडल दिया हुआ है J7-01F तो चलिए दोस्तों हम बैटरी लगाते हैं और फोन को स्टार्ट करके हम दिखा देते हैं अपना पेटरन इसका और फिर मैं अब को बताता हूँ विड़ाउट PC आप दोस्तों कैसे इसको पेटरन लॉग अलग कर सकते हैं दोस्तों तो चलिए दोस्तों मैं इसको फोन को स्टार्ट कर लेता हूँ तो दोस्तों देख सकते हैं इस पर मॉडल दिखा दिया हुआ है जे सेवन नेक्स्ट लिखके आया है रहा भी स्क्रीन पर तो दोस्तों अभी फोन ओन हो रहा है तो थोड़ा सा मेट करेंगे तो दोस्तों देख सकते हो हमारा फोन ओन हो चुका है तो दोस्तों देख सकते हो हमारा जो फोन है हो चुका है ओन तो चलिए दोस्तों तो दोस्तों देखिए ये पैटरन लॉक डला हुए दोस्तों और हमको इसका पैटरन नहीं पता है दोस्तों तो देख सकते हो दोस्तो तो चलिए दोस्तो हम फोन को कर लेते हैं आफ बैटरी निकाल के आफ करेंगे दोस्तो क्योंकि यहां से नहीं होगा देख सकते हो दोस्तो पैटर्न मांगेगा तो चलिए हम फोन को आफ करते हैं चलिए दोस्तो तो दोस्तो अब आपको क्या करना है इसको recovery mode में ले जाने के लिए hard reset करने के लिए दोस्तो हमको recovery mode में ले जाना पड़ेगा तो दोस्तो उसके लिए हमको home की और power की और volume अपकी को तो तीनों को एक साथ press करना है दोस्तो देख सकते हो तीनों को हम एक साथ press करेंगे volume up और home की और power की को ये तीनों को हमको एक साथ प्रेस करना है दोस्तो तो जैसे ही दोस्तो फोन बाइब्रेट करें वैसे ही पावर की को हमको छोड़ देना है तो दोस्तो फोन ओन हो चुका है तो हम ने पावर की छोड़ दिया और अभी सिर्फ वॉल्यूम अप और ये होम की है प्रेस तो जैसे तो दोस्तो देख सकते हो, यहाँ पे no command आ रहा है, तो हम इसको तो दोस्तो देख सकते हो, हमारा no command को option आ रहा है, तो हमने volume up और home key को एक साथ press कर दिया रहा है, तो दोस्तो देख सकते हो, यह recovery mode में आ चुका है, तो दोस्तो हमको recovery mode में जाने के लिए, देख सकते हो, यह हमको फिफ्ट उप्शन चूज करना है दोस्तो यह वाइब डाटा फैक्टरी में दोस्तो यह है दोस्तो वाइब डाटा फैक्टरी इसको पावर की से हम सेलेक्ट करते हैं और यहां से करते हैं यस तो दोस्तो नीचे देख सकते हो फॉर्मेटिंग हो रहा है डाटा तो दोस्तो द और दोस्तो इस पर थोड़ा टाइम ले लेगा तो थोड़ा साम वेट करेंगे दोस्तों क्योंकि हमने इसको पैटर न लग करने के लिए हार्ड रिसेट कर दिया है कोई तो थोड़ा से इस पर हमको टाइम लगेगा तो थोड़ा साम वेट करेंगे दोस्तों दोस्तो नो कमांड का obra की को एक साथ प्रेस कर देना है घ्रावर को डावर की को यह बैसले से प्र कर दोस्तो देख सकते हो यहां पर हमारा यह फोन है प्रेस रहा है भी और देखते हैं फिर हमारा जो pattern lock है देख सकते हो दोस्तों हाई reset करने में जो हमारा pattern lock था असानी से हट जाएगा दोस्तों तो देख सकते हो दोस्तों हमारा phone on हो चुका तो चलिए हम इसका setup complete करते हैं फटफट नेक्स्ट करते हैं दोस्तों एग्री करते हैं और नेक्स्ट करते हैं यहां से तो दोस्तों देख सकते हो यहां से हम स्किप करते हैं इसको भी नेक्स्ट करते हैं दोस्तों यहां से नेक्स्ट करेंगे हम यहां से इसको भी नेक्स्ट करते हैं दोस्तों पैटन लॉक डालना है तो दोस्तों आप डाल सकते हो यहां से हम पैटन डालना चाहते हैं तो दोस्तों यहां से आप अनको पैटन डाल सकते हैं दोस्तों नहीं डालना है तो नॉटनाओ कर देते हैं दोस्तों हम तो दोस्तों यहां बस देख सकते हो हमारा जो setup complete हो चुका है दोस्तों और दोस्तों आपका इस पर data loss हो सकता है दोस्तों क्योंकि दोस्तों pattern lock डला हुआ हम hard reset करने में हमारा phone का जो भी data है सारा data loss हो जाएगा दोस्तों तो दोस्तों इसको हम letter कर देते हैं क्योंकि इसमें ले लेगा time location को करने में दोस्तों तो देख सकते हो दोस्तों हमारा जो setup complete हो चुका है दोस्तों हमारा जो phone है हो चुका है ओन तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like कीज़े हमारे चैनल को subscribe कर दीज़े हमारे चैनल को और bell icon को भी press कर दीज़े जाकि मैं ऐसी वीडियो डालता रहूं तो आपको दोस्तों लेटेस नोटिफिकेशन जल्दी में ले और आप सबसे पहले देख सकें तो thank you guys